हेलो नमस्कार दोस्तों सेलेक्शन मेंटर पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और जैसा कि आपको पता है आप लोग यूपी लेखपाल की तयारी कर रहे हैं जिसकी ऑनलाइन रेगुलर क्लासेज आपको हमारे यूट्यूब चनल सेलेक्शन मेंटर पर मिलने शुरू हो चुकी है WhatsApp से जुड़ने के लिए 9121815869 या फिर इस नमबर पर लेखपाल लिखकर मैसेज करें जिससे जो भी हम आपको PDF या नोट्स प्रोवाइड कराएंगे वो सब आप तक मिलता रहे हैं तो एक बार लिंक को शेयर कर देंगे पहले अपने सारे फ्रेंड्स में आज Maths की Class No.1 है ठीक है तो जुड़ जाएंगे सारे लोग देखे Class 1 शुरू करने से पहले या Maths की तयारी शुरू करने से पहले हम लोग आज 25 questions का solution करेंगे और ये solution मैं नहीं करूँगा ये solution आप करेंगे इस 25 questions से आपकी तयारी का अंकलन होगा कि आपकी तयारी किस लेवल प अबशकता है च्योंकि Maths का Level की बात करूँ तो सबका अपना अलग-अलग है जितना आपने 10th Level में पढ़ा है वही सब कुछ आने वाला एक्जाम में तो यहां पे इस 25 के 25 questions को देखके जो different different topics से लिए गए हैं आपको पूरा पूरा पता लग जाएगा कि आपकी preparation किस लेव सबसे पहले Maths का पहला question हम लोग खोल देते हैं जैसा कि मैं रहे बताया आपको और पूरा आपको पता है कि Maths के 25 questions आप लोगों को मिलने वाले हैं exam में पहला question और आपकी screen पे आ चुका है question को solve कीजिए और comment section में answer बताईए सबसे पहला question है त्रभुज का त्रभुज का यहां पे इस त्रभुज के तीनों बुजाओं की value दे रखी है एक बुजा यानि कि A मान लिया 35 दूसरी दे रखी है 40 तीसरी दे रखी है 45 तो A मान लिया इसको B मान लिया इसको C मान लिया जब भी त्रभुज की तीनों बुजाओं दी होती है तो 6 तरफल का formula होता है heroes formula अ खेतरफल का formula क्या होता है, under root के अंदर s, s-a, s-b, s-c, right, अब ये s क्या होता है, ये a, b, c तो मैंने बता दिया, अब ये s क्या होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, तो s जो होता है, वो होता है, अर्ध परिमाप, यानि कि a, plus b, plus c, a, plus b, plus c क्या हो गया, परिमाप, भ अर्ध परिमाप, इसका मतलब है, बटे 2 कर दो, यानि कि इसका आधा करना है, अच्छा, a की value 35 है, b की value 40 है, और c की value 45 है, तीनों को जोड़ दो, आप कितना आ गया, 45, और 40, 85, और 35, 120, बटे 2, यानि कि s की value आपकी आगई 60, अब a, b, c भी पता है, 60 भी पता है, यानि कि s भी पता है, तो under root के अंदर आप यहाँ पर value रख देंगे, under root के अंदर, s की value कितनी है, यहाँ पर 60, फिर bracket शुरू, अब s की value 60 है, और a की value यहाँ पर कितनी है, 35 है, जो हमने मान रखा है, a को हमने 35 मान रखा है, ठीक है, तो 60 में से 35 गया, मीचे मैं directly लिख दू, कितना ब आती है, calculation वाली बाद, देखे, मैं आपको बताता हूँ, आज maths की class number 1 है, लेकिन जब maths की proper class आगे से आएगी, हम live class के लेके चलेंगे हमेशा, मैं भी live पढ़ा हूँगा, बट lockdown की वज़े से थोड़ा broadband की problem है, connection में एक बार internet की problem दूर हो जाएगी, तो live class से शुरू करेंग अभी क्या है कि पहली class आपकी calculation basis होगी, फिर धीरे धीरे number system पढ़ेंगे, फिर बाकी और topic पढ़ेंगे जो आपकी demand चलती रहेगी, यादि की पूरे syllabus को हम लोग cover करने वाले हैं यहापे, अभी इस question का answer मैं आपको बताओं, तो बहुत सारे लोग पहले इन सब की multiply करेंगे और फिर उसका answer निकालेंगे, लेकिन मैं under root निकालना आपको इसका का trick से बताओं, तो 60 को आप break कर लो, 20 या चलिए 15 की form में break कर लो यह, एक 15 already है, अगर मैं 60 को 15 की form में break करता हूँ, तो 15 चोका 60, तो यानि कि under root के अंदर 15 यह हो गया, 15 यह हो गया, दोनों 15 में से 15 को बाह 4 का under root 2 हो गया, इस 25 में से under root क्या आएगा, 25 का under root 5 आजाएगा, ठीक है, under root, ठीक है, into, अब 20 है, 20 को मैं अगर break करूँ, 5 और 4 में, तो इस 4 को तो मैं under root निकालके 2 लिख दूँगा, लेकिन under root 5 को मैं under root 5 ही रहने दूँगा, इतनी बात समझ में आपकी, अच्छा, इन सब की multiply कर लो, कितना आ गया, 5, 2, 10, 2, 20, 15, 2, 30, यानि कि 300, तो ये आ गया दोस्तो, 300 और under root के अंदर 5, लेकिन value तो आपके पास इस तरीके से है, देखे, ध्यान दीजे, ये बहुत shortcut तरीका है, under root निकालने का मैंने आपको बताया, अब under root 5 की value अगर आपको नहीं पता है, तो यहाँ पर दिक्कत आजाएगी, ठीके, अगर नहीं भी पता है, तो ये तो option हो ही नहीं सकते कभी भी, है ना, क्योंकि under root 5 की value, देखे, under root 4 की value तो 2 होती है, तो यहाँ पर क्या आएगा, धिहां से देखे, under root 5 की value तो याद कर लो, 2.23 होती है, क्योंकि जब हम तयारी कर रह 270 आएगी, आप करके देखो, बड़ा असान है, है ना, फ़री 300 की multiply 2 से करोगे, 600 तो 1 आगे, और जब 2-3 से करोगे, तो लगबख 70 आजाएगा, यहाँ पर, यानि कि आपका B options है, बास समझ में आ रही है, कि हमने under root कितने आसानी से निकाला, नहीं तो आप इसकी multiply करते रहो सबसे पहला काम है, कि आप उसको increasing, यानि बढ़ते हुए करम में लिखो, बढ़ता हुआ करम क्या होगा, कि सबसे पहले आप एक लिखोगे, भईया मैंने एक लिख दिया, उसके बाद क्या लिखोगे, 4 लिखोगे, कहा है 4, ठीक है, उसके बाद 5 लिखोगे, कहा है 5, और 5 तो यहाँ पर 3 है, तो आप 3 5 को लिख दो गए, यह मैंने 3 5 को लिख दिया, कोमा लगा लगा के आपने 3 5 को लिख दिया, उसके बाद 5 के बाद 6 आ गया, कितनी बार है, दो बार है, तो आपने दोनों बार लिख दो, जितनी बार है, उतनी बार लिखते चले जाओ, उसके जब भी odd numbers आ गए आपके, यानि 11 है ना, तो बीच वाला number जो होगा, वो आपकी माद्धे का होगी, यानि कि 11 मतलब 5 इदर से निकाल दो, बीच में क्या बचा आपका, एक number जो बचा, वही आपकी माद्धे का होगी, यानि कि ये question, देकि सारे topic पढ़ाएंगे, भी questions को solve कर र है, और छेतरफल 216 है, तो तिर्भुच का परिमाब बताना है, question समझ में आ रहा है, तिर्भुच की भुजाओ का अनुपाद 3 अनुपाद 4 है, तिर्भुच की भुजाओ का अनुपाद 3 अनुपाद 4 है, और उसका छेतरफल 216 है, तिर्भुच का परिमाब बताना है, चल को solve करने का तरीका तीनों भुजाएं दे रखी हैं लेकिन वो अनुपात में दे रखी हैं अब सबसे मज़े की बात ये है कि जो अनुपात है वो किस चीज का है ये एक right angle का है यानि कि समकोन तिर्भुज का एक ये क्या है ratio है जिसमें ये 3 होगा ये 4 होगा और ये 5 होगा समक ये करके तब आपको समझ में आएगा ठीक एक formula ये बता है पर एक formula मैं आपको बताता हूं कि तिर्भुज का formula बरावर यानि कि area बरावर एक बटे दो और आधार into lump आधार into lump आधार कितना है यहाँ पर 3x कितना है 3x अब मैंने x क्यों लिया देखिए जब अनुपात में 3 दे रखी है तो एक भुजा को बोल दूगा मैं 3x दूसरी भुजा को 4x और तीसरी भुजा को 5x पर ने समकॉन तिर्भुज क्यों बोला क्योंकि ये 3 4 5 एक triplet form करते हैं यानि कि समकॉन तिर्भुज में ये 3 4 5 5 यहाँ पर विकर्ण हो जाएगा 3 आधार और 4 आपका lump या 4 आधार 3 लंग कुछ भी बोल सकते हैं तो 3x हो गया और फिर गुणा में यहाँ पर 4x हो गया इतनी बात समझ में हा गई इन सब को multiply कर दो area की value यानि कि 6 तरफल तो आपको दे ही रखा है वो कितना है 216 तो 216 बराबर 1 बटा 2 इंटू 3x और 4x यानि कि 2 से यह काट दो पहले x square की value आगई 36 और x की value आगई 6 इतनी बात समझ में आगई आपको यह नहीं है मैं एक बार फिर समझाता हूँ जह हमने 3,4,5 यहाँ पर समकॉन तरफुझ को denote करते हैं तो यहाँ पर 3,4,5 की form में 3x और 4x मान लिया और यहाँ पर 6 तरफल का formula लिग दिया चेतरफल का formula क्या होता है समकॉन तरफुझ में एक बटा दो इंटू आधार इंटू लंब ठीक है तो आधार यहाँ पर 3x है और लंब कितना है 4x और आधार एरिया की value यानि की 206 यहाँ पर दी हुई थी इतनी बात आपको समझ में अगर आ गई तो x की value 6 निकल गई है आपके सामने उसने इसका परिमाफ पूछा है अभी इसी question मैंने आपको परिमाफ बताया था परिमाफ होता है तीनों भुझाओ का योग तो पहली भुझा 3x, 4x, 5x तो इन सब भुझाओ को अगर मैं add करूं जोड़ दूं तो कितना आएगा 12x कितना x आएगा 12x और x की value कितनी एच्छ है तो और interesting से ये तो बहुत simple सा question है अभी इसके बाद देखेंगे 29 question को इसके बाद देखेंगे ये वाला interesting question है जो मैं tricky way मैं आपको समझाने की कोशिस करता हूँ देखें कितने आसानी से मैं आपको समझाऊंगा इस question को यहाँ देखें यहाँ पर थोड़ी जगह बनाते हैं देख पंदरा लोग हैं एक दो तीन चार पांट डॉट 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 पंदरा समझ में आई उन सब की औसात आयू उसने क्या बोली सवाल में पंदरा यानि कि भहिया औसत का मतलब होता है इसकी भी पंदरा मान ली मैंने इसकी भी पंदरा मान ली मैंने सब की पंदरा मान वर्स है भाई पांच की आयू कितनी है चौदा वर्स है पांच लोगों की आयू चौदा वर्स है देखिए सबकी पंदरा पंदरा कैसे आई किसी की जादा होगी किसी कम होगी पर आसतन हमने मान लिया सबकी पंदरा पंदरा है तब ही तो आसत पंदरा है अब देखो पांच बच्चों की आयू 14 words हैं ठीक और 9 बच्चों की आयू 16 words है इतनी बात समझने ही अब 9 और पाच किक्षों 14 बच्चे होगा है अब ये 5 बच्चा जो है इसकी आयू हमें बतानी कितनी 15 जींद लिखा मैंने यहां 5 बच्चे यह 9 बच्चे यहां 15 दरौत 1 अंकेला ही बच्चा अब देखो, मुझे एक बात का जवाब दो, मैंने सब की 15-15 मान ली, तो मैं खाओंगा भाई ये पंदरवे बच्चे की भी 15 होनी चाहिए कि नी होनी चाहिए, मान लिया मैंने, 15 होनी चाहिए, मान लिया, अब जब मैं कहा रहा हूं सब की 15 होनी चाहिए, तो ये जो 9 प्लस नाइन हुआ के नहीं हुआ यहां पर हर एक बच्चे की सा उम्र एक एक साल बढ़ी हुई मैंने बोल रखी है तो एक एक साल बढ़ गया के नहीं बढ़ गया इनका ठीक है अब पांच बच्चों की 14-14 साल है यानि इन लोगों की एज जो है 15 होनी चाहिए थी बढ़ ए तो नोर पांच को जब मैं ओवराल देखता हूँ तो मुझे समझ में आता है चार साल वो भी प्लस या माइनस प्लस यानि कि ओवराल इतने 14 बच्चों की जो उम्र है वो 4 साल बढ़ी हुई है तो पंदरवे बच्चे की उम्र कितनी होगी औसत के लिए 15 के लिए तो उसकी होगी भाई 15 तो होनी चाहिए और माइनस का 4 यानि कि 11 इसका सही एंसर रहेगा11 इसका सही आणिसलिसे इसकर नहीं है तो मैं आपको इसको दूसरा बताता हूँ तब आपको ये चीज़ क्लियर होगी लेकिन मैं औसत का एक छोटा सा concept नहीं जा दू फिर आगे बात करें ठीक है चली औसत क्या होता है औसत कैसे निकलता है भाई पदो का योग बटे पदो की संख्या N ठीक है तो यहां से योग का formula कितना निकलेगा औसत इंटू N सही है ठीक है अब मैंने बोला 15 विद्ध्यार्थियों का औसत 15 है तो योग कितना होगा 15 विद्ध्यार्थियों का औसत 15 है और विद्ध्यार्थि कितने 15 बराबर यही तो है यही तो है एक formula की बढ़िव से बता रहा हूँ है आपको ठीक है उसके बाद पांच विद्ध्यार्थियों का औसत 14 है भाई पांच का 14 है ठीक प्लस 9 का 16 है प्लस अब जो अकेला बच्चा बच्चा अब जो अकेला बच्चा बच्चा ध्यान दीजी इस बात में भाई टोटल 15 का जो है वो सबके बराबर तो होगा कि भाई पांच बच्चों की कितनी आयू है 9 बच्चों की कितनी आयू है और बच्चे हुए अकेले बच्चे की कितनी आयू है एक बच्चे की तो एक बच्चे की कितनी आयू है मैंने मान लिया एक्स यहां से formula निकले अब यहां से निकल लो आपका answer 11 आएगा यह formula बना दिया, total योग बरावर 5 बच्चों का योग, 9 बच्चों का योग और 1 बच्चे का योग तभी तो 15 बच्चे होगे, 15 बच्चों का योग बरावर 5 का, 9 का और 1 का ऐसे होता है यह formula से सवाल, अगर आपको formula से करना है तो x की value 11 आपके सामने आ जाएगी ठीक है, अब एक देखे, एक question आगया आपके सामने, यह statistics का, सांख्यकी का इसने पूछा है, आकड़ा सम्हू का सबसे अधिक बार-बार आने वाला मान कहलाता है जल्दी से comment करके बताइए, कि बार-बार मान आने वाले को क्या बोलते हैं और आपका answer आएगा इस सवाल का, वो है बहुलक, बहुलक बोलते हैं उसे, यह कुछ oral questions हैं जो आपके सामने आया हुआ है ठीक है, क्या बोलते हैं उसे बहुलक, जो बार-बार आएगा उसको क्या बोलेंगे, बहुलक, ठीक है, चली, अब आते हैं अच्छे-च्छे questions, बने रही है वीडियो में और समझे कि क्या है इन questions में खास, यह जो question का topic है, यह बहुत ज़्यादा important है, और एक कॉमला आता है दोस्तो, LCM into HCF बरावर संख्याओं का गुड़न फल, पहली संख्याओं को ना दूसरी संख्याओं, अब दिया है, दो संख्याओं का LCM पांसो बीस है, उनका HCF चार है, यदि पहली संख्याओं बावन है तो दूसरी संख्याओं क्या होगी, फॉमुले में पुट कर दो answer LCM दे रखा है, पांसो बीस, HCF दे रखा है, चार संख्याओं दे रखिया है, एक बावन और दूसरी संख्याओं को निकाल ली है, अराम से, जल्दी से answer बताईए, comment section में जल्दी से answer बताईए, I'm waiting for your answer, जल्दी से बताईए, मैं answer का वेट आपके कर रहा हूँ, जल्दी से ठीक है, देखें, काट लो इसको, बावन से पांसो भीस कटेगा, दस बार, दस से गुणा कर दो, 40, यह तो बड़े आसानी से answer आगिया है, ठीक है, very good, बहुत बढ़िया, अगले सवाल की तरह बढ़ते हैं, एक सम चत्रभुज का छेतरफल 500 cm का स्क्यार है, एक विकर्ण क D2, विकर्ण पता है क्या होता है, आपोजिट, यानि कि आमने सामने के पॉइंट को मिलाने वाली रेखा को कर्ण कहते हैं, विकर्ण कहते हैं, सौरी, अब देखिए, इसका उसने दे रखा है, आपको क्या, छेतरफल, तो इसके छेतरफल का फॉर्मुला होता है, एक बटे 2 into D1 गुणा D2, चलती से अंसर बताई हैं इसका, तो एरिया की जगह क्या रखो गए, जो तना एरिया दे रखा है, भहिया, पांसो बराबर, एक बटे दो, D1 की वैल्यू कितनी है, 25 और D2 की वैल्यू आपको निकालने है, बात समझ में आई, 25 से काड़ दिया हमने कितनी बार, 25 दुना, 50, 20 बार, और यहां पर कितनी अंसर आगया है, आपर 40, इसका अंसर भी 40, चलिए अगले सवाल की तरफ भढ़ते हैं, स्पीड से, अगला सवाल बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया सवाल है, देखें, इसको हटा दें, जल्दी से आप लोग इस question को solve करने की कोशिस करेंगे पूरी-पूरी, question number 34, आप लोग की screen के सामने आ चुका है, question number 34, क्या कहता है, इस बात को समझेंगे, इस बात को समझेंगे, आप लोग की question number 34, क्या कहता है, question number 34, क्या कहता है, a, b, c, a company में हिसेदार है, किसी एक वर्स म a का लाव 1 बट तीन है a b c 3 है a का लाव कितना है 1 बट तीन मैंने लिख लिया 1 बट तीन रेशियो b का लाव कितना है 1 बट चार by मान लो इननोंने 1 रूपया कमाया है मान लो कि उन्हें 1 रूपय की यहां पर income हुई तो उस 1 रूपय का A रखेगा एक तिहाई हिस्सा B रखेगा एक चोता हिस्सा तो अब मैं आप से पूछ रहा हूँ कि C कितना रखेगा तो C रखेगा ब्रैकेट शुरू 1 माइनस जितना उन दोनों को मिल चुका है मतलब बात समझ में आई कि टोटल 1 में से घटा दो कितना जितना A और B को मिल गिया है तो A को मिला एक बटे 3 B को मिला एक बटे 4 तो C का हिस्सा निकल के आगया अब सब के हिस्से लिख लो एक बटे 3 तो इसका एक पता ही है B का हिस्सा एक बटे 4 पता ही है C का कितना है इसा साइड में solve कर लो वन माइनस इस ब्रैकेट को कैसे solve करोगे भाई 4 तीया 12 नीचे 12 आगया उपर 7 आगया अब इसको solve करोगे कितना नीचे 12 आगया और उपर 5 आगया नहीं 5 बटे 12 पाँच बटे 12 अब इन पूरे में से LCM ले लो 12 इस पूरे का LCM कितना आगया 12 तो 3 चोक बटे 12 यहां 4 आगया तो 3 आगया और यहां तो 5 आगया तो रेशियो कितना है चार रेशियो 3 रेशियो 5 रेशियो का नियम है जब जोगी common होती है उसे हटा देते हैं नहीं 12 यहां पर हट जाएगा अब क्या कह रहा है यदि क्या लिखा है एक बटे जी बी को एक बटे चार मिलता है और यदि C को C को 5000 रुपए मिलते हैं तब A का मान कितना है देखिए यह तो हमने निकाला था एक के हिसे की बटे एक रुपए में से इतना मिलेगा न उसे तो अब रेशियो के हिसाब से आ गया कि A को मिलेंगे 4 रुपए B को मिलेंगे 3 रुपए और C को मिलेंगे 5 रुपए कब एक रेशियो होता है पर इसको 4000, इसको 3000, इसको 5000 भी बोल सकते हैं लेकिन जब C का दे रखा है आपने आप में 5000 तो 5 की वेल्यू कितनी है? पांच की वेल्यू है दोस्तो 5000 पांच की वेल्यू कितनी है? 5000 तो एक की वेल्यू कितनी होगी? 1000 समझ में आई? अब उसने किसकी वेल्यू पुछी है? उसने बोली एक अमान तो एक अमान तो 4 वेल्यू है तो 4 की वेल्यू कितनी होगी? 4000 आपका answer आगया, जितने लोगों का answer यह 4000 आगया, बहुत बढ़ी आगया, ठीक है, चली, अगले question की तरह बढ़ते है, formula सम लोगों को याद होना चाहिए, एक संबाहू, संबाहू तिरबुज को कौन सा होता है, जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती है, ये वाली, ये वाल तब उचाई, उचाई का formula याद हो तो question आसान है, under root 3 बटा 2 into भुजा, भुजा को मैंने ए माल लिया, तो लिख लो under root 3 बटा 2 भुजा की वेडियो 4, 2 से कटा 4 दो बार, तो answer कितना आगया, under root 2 root 3, 2 root 3, 35 बे का A answer आगया, जितने लोग का 35 बे का A आया, बलेकुल हाथ खड कर दो, और बताओ कि आपका यह answer, अगले question पर आजाओ जल्दी से, अगले question पर आप लोग सारे लोग आजाओ जल्दी से, question solve पर बताएंगे, मैं थोड़ा उपर कर दूँ इसे, अगला question आ चुका है, आप लोग के सामने बहुत बढ़िया question है, बहुत easy है, कि भाई, 36 व्य तो 36 into 18, बरावर 27 into D2, D2 की value आपको निकालनी है, अब 9 से काड़ दो, 9 दोना 18, और 9 दोना 27, तीन से काड़ दो 12 बार, 12 दोना 26, तो भाईया, D2 की value कितनी आगी, 24, यानि कि यह 27 आदमी 24 दिन में उस कारे को करेंगे, जब time and work करेंगे, तो मैं आपको सिर्फ दो चीज करा आपको एक type number 1 और एक type number 2, यह type number 2 वाला सवाल है, यानि कि अगर आपने मुझसे time and work पढ़ा, तो आप पूरी तरीके से time and work आराम से समझ जाएंगे सारे question, ठीक है, चली, अगले question की तरह हम लोग बढ़ते हैं, अगला question थोड़ा conceptual है, tricky question है, बहुत आसानी से आप लोग को स जाती है, यदि इसे 3% उच्चतर दर पर दिया जाता है, तो 300 रुपे अधिकराफ होते है, यह 300 रुपे कब मिले, जब 3% ब्याज जादा लिया गया, उच्चतर ब्याज, ठीक है, यह 3% कब मिले, जब, सोच के बताओ, यह 300 रुपे कब मिले, जब 3% ब्याज जादा लिया कितने सालों तक लिया गया 3% दो सालों तक भाई ये 3% का मतलग होता है ये दर का मतलग होता है प्रती वर्ष लेकिन दो वर्षों की बात है और 300 रुपे मिल रहा है मैं ऐसे tricky वे से अगल मैं solve करू बिना फॉम लेके भाई ये एक साल में 3% कमाता है तो 2 साल में 6% कमाया होगा साधरन ब्याज होता है पहले साल भी 3% कमायेगा दूसरे साल भी 3% की अर्निंग होगी चौते साल फिर मतलब हर साल 3-3-3-3% का मिलता रहता है ब्याज अब जब दो वर्षों की बात की गई है तो हम कहेंगे कि उसने 6% की कमाया मतलब एक्स्ट्रा मिला उसे और वो 6% किस के बराबर है 300 रुपे के बराबर है जब 6% 300 रुपे के बराबर है आप सवाल में पूछ रहा है धनराशी क्या होगी मतलब 100% की वैल्यू क्या होगी धनराशी क्या होती है मूल धन जो शुरू में आपने ब्याज लेने के लिए लगाया था पैसा तो 6% की वैल्यू 300 तो 1% की value आप कहोगे 300 बटा 6 और मैं कहूँगा 100% की value तो आप कहोगे 300 बटा 6 into 100 समझ में आ रही है बात तो answer आ जाएगा इसका 5,000 answer कितना आ गया 5,000 क्योंकि ये 3 से कटेगा 2 बार 2 से कटेगा 50 बार ये 5,000 answer आ गया question समझ में आया हो तो video को like करो तुरंत like करो और thumbs up करो कि आप लोग ये बात समझ पा रहे हैं अगले question की तरफ हम लोग बढ़ चलते हैं अगला question क्या कहता है जल्दी से देखें अगला question कहता है देखें यदि किसी बहुत हलका question है यदि उसने कहा किसी भिन के अंस हर में एक जोड़ दे जाता है तो मैंने भिन मानली एक बटे बाई क्या मानली एक जोड़ता हूं तो भिन क्या बन जाती है एक बटा दो बन जाती इसको solve कर लो अगले बढ़ते हैं यदि भिन के अंस में अंस क्या है उपर वाला एक जोड़ दे जाता है तो भिन एक हो जाती है यहां से किसी का भी आंसर निकाल लो भिन के अंसर हर का योग निकालना यानि कि आपको निकालना जमा ठीक है एक काम करो ठीक है य की वेल्यू यहां बुट कर दा य की वेल्यू कितनी एकस प्लस ओन य की जागे क्या रगद दू ने एकस फ्लस ओन तो यह तो ऐसी रहेगा ना तो y बराबर कितना आगया तीन भाई x बराबर दो तो y बराबर तीन आया कि नहीं आया एक क्वेशन से ठीक है अब दोनों को add कर दो दोनों को add कर दो answer आगया 5 add करने वाली बात समझ में आए क्योंकि question में पूछा था कि अंस और हर का योगफल कितना होगा इतने question आप लोगों से नहीं हुए जो आपको नए सीखने के लिए यहाँ पर बिले अगली question है देखे वह चोटी से चोटी संख्या जिसे पांसो बारा से गुणा करने पर प्राप्त गुणफल एक पून घन हो पून घन क्या होता है पून घन होता है जैसे जैसे 6 की पावर 3 बरावर 216 216 एक पून घन है बात समझना है अब मुझे देखना है पांसो बारा से गुणा करने पर पांसो बारा में किस चीज की गुणा करो तो पांसो बारा का पहले फैक्टर करने शुरू करता हूँ तो पहले दो से करो तो तो फोर तो फोर यानिक यह फिर बत्तिस फिर सोलह फिर आठ फिर दो चार यह सिर्थ समझाने के लिए करने उ?"환ण यह थिन ना यह फिर अगर आपको याद है QEW, जो कि आपको होने चाहिए ना जब यह पूरा स्लेवस आपको कराऊंगा तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको सारे QEW याद होने चाहिए 20 तक और मैं करा भी दूँगा आपको और मैं ऐसी ट्रिक बताऊँगा जिसमें स्क्वाइर कर लोगा आप 50 तक या चुटके तो आपके उंगलियों पर होगे 50 तक के स्क्वाइर ठीक है मुझे एक बात का जवाब दो जब 8 की पावर 3 बराबर 512 है इसका मतलब जैसे भी मैंने समझाया था आपको कि क्या आप मैं पूछूँगा क्या 512 एक पूर्ण घन संख्या है तो आप कहेंगे यस ये एक अपने आप में पूर्ण घन संख्या है अब उसने पूछा है वह कौन सी छोटी से छोटी संख्या है जिसको गुणा करने पर पूर्ण घन प्राफ्ट होगा तो मेरा एंसर आएगा multiply by one क्या एंसर आएगा मेरा multiply by one लेकिन बंतो option में है ही ने बंतो option में है ही ने अब अगला नंबर कौन सा होगा तो मैं पूर्ण घन संख्या के लिए देखें अगर पूर्ण घन संख्या के बात करें तो आपके पास दो-डो के यह मैं आ यहनि के आपको दो-दो के एक और पेर मिल जाए तो फिर यह फिर भी पूर्ण घन रहेगी है ना यहनि कि आठ से multiply अजिसे multiply हो जाए तब भी ये पूर्ण घं संख्या रहेगी अंसर आपके सामने है ठीक है ये तो हो ही नहीं सकता ये भी नहीं हो सकता तो 8 से गुणा करके ये संख्या पूर्ण घंड रहेगी अगला सवाल देखे ये question है H.C.F कहा गया तीन भिन भिन पात्रों में भिन भिन मात्राओं के दूद और जल के मिशरण है देखें दूद और जल का मिशरण क्या होता है जो दूदिया आपके यह दूद देने आता है वो दूद और जल का मिशरण ही देखके जाता है वो आपको दूद नहीं देता है समझ में आ रही है बात वो क्या देता है वो दूद और जल का मिस्रण ही देता है आपको ठीक है जस्ट एक बात है तो यानि की एक मातरा 403 है समझे इस बात को एक मातरा 403 है दूसरी मातरा 434 है तीसरी मातरा 465 है ठीक है बड़े से बड़ा माप क्या होनी चाहिए जिससे सभी भिन मातरों में पूर् जाए जब भी ऐसा आजाए ना बड़े से बड़ा क्या होना चाहिए तो HCF निकल वाने की बात कर रहा है वो मासा निकल वाने की बात कर रहा है मासा मतलब महत्तम समावडतर इन्हीं हाइस्ट कॉमन factor, एक बार फिर से बताता हूँ मैं English से बहुत अच्छे से आप याद का सकते हो HCF के full form है highest common factor, highest common का मतलब है, बड़े से बड़ा common क्या बता है मैंने, बड़े से बड़ा common, तो बड़े से बड़ा common का मतलब है, कि ऐसा देखे, भई तीन तरह के पात रहें, ऐसी मात्रा हमें लेनी है, जो तीनों में common हो, जो तीनों में common हो, अब तीनों में common होता है, मतलब HCF, और HCF निकालने का detailed solution आपको बताए जाएगा, अभी मैं सिर्फ इतना बता सकता हूँ आपको कि highest common factor तो आपको इसके factor करने होगे और factor करने का तरीका, यहाँ पर यह नंबर्स ऐसे हैं कि आप इसके factors नहीं कर पाऊगे, है ना देखने से तो नहीं कर पाऊगे, अब मुझे option का मैं सहरा लूँगा, भाई, क्या 70 इसका common factor होता है, बिल्कुल भी नहीं हो सकता जीरो तो आएगा नहीं उसमें, है ना क्या 51 हो सकता है, तो किसी एक को काट के देख लो, कि क्या 403 कट रहा है क्या 50, काट रहा है क्या 50 नहीं काट रहा भाई, आठ वार जाएगा ना 408 होता तो फरिस होसता भी आप है ना, यह भी प्रिस्त हो गया, 41 से कट रहा है क्या 403 भाई, तीनों ही कटने चाहिए, बतलब एक ऐसा नमबर निकान ला है, जो तीनों में कॉमन तरीके से काटे उसको, है ना क्या 41 काट रहा है, बिल्कुल भी नहीं काट रहा है क्या 41 काट रहा है उससे, बिल्कुल भी नहीं काट रहा है काट के देखो एक बार, ठीक है अब 31 से ट्राइ करो आई, ओप्शन की हेल्प लेनी पड़ेगी यहाँ आप है 31 से काट के देख लो 31 काट रहा है, बिल्कुल काट रहा है 31 बंज़ा 31 31 बंज़ा 31, फिर 9 बचा 93 31 से कट जाएगा कितनी बार, 3 बार 31, 30, 93 यानि कि 31 पूरा पूरा काट रहा है अब यानि कि 13 आ गया तो इसको मैं लिखूंगा 31 गुणा 13 अब देखे, टाइम वेस्ट करने वाली बात है एक बार बताईए, जब हाईएस्ट कॉमन फेक्टर निकालना है मुझे, और ये मैंने देख लिए कि भाई, ये 31 से कट रहा है अब मैं अगला नंबर चेक करूँगा कि option तो मेरे पास 31 ही है और 31 से कट भी रहा है तो यानि कि हाईएस्ट कॉमन फेक्टर एक ऐसी चीज है जो बड़े से बड़ा वो एक मापा बन जाएगा बड़ा सा बड़ा कि आप तीनों quantity जब निकालोगे तो बलुकुल बराबर बराबर निकलेगे ठीक है? चली, अगला सवाल हम देखते है अगला सवाल देखने से पहले कुछ और questions देखते हैं इंट्रेस्टिंग से, ठीक है? देखे, दो-तीन questions और करते हैं इसके इंट्रेस्टिंग से फिर आगे बढ़ेंगे यहाँ देखे, मैं आपको बता रहा हूँ यह कितनी संख्या है यहाँ पर औस निकालना है अगर मैं आपसे कहूँ करमागत है कैसा करूम से आते हुए अन पलस प्लस फोर नहीं है अगर यह क्रमागत होते तो जैसे मैं आपको यह लिखा nggak 2, 3, 4, 5, 6 अगर यह क्रमागत है तो इनका ओसत पता है कितना है आएगा बीच वाला नमबर दो संख्यां इधर काट दो दो संख्यां इधर काट दो बीच वाला क्या है आउसत क्या बोला मैंने आउसत ये कब जब संख्यां और हो एक दो तीन चार पांच यह पांच मेंसे दो इधर दो इधर बीच वाला क्या है आउसत ठीक अब अगर संख बहिया दो इधर निकाल दो खतम दो इधर निकाल लो खतम ये किसके लिए है क्रमागत के लिए तो इन दोनों के जो बीच का होगा वो आपका होगा औस क्या आपको concept समझ में आया बिल्कुल समझ में आगया होगा तो औसत कैसे निकले के न दूनों के बीच का भही है दूनों को बीच कर दो दूनों को जोड़ दो पिर आदा कर दो यानि कि 9 बटा 2 बरावर 6.4 तो औसत कितना आगे इसका 6.4 यानि कि अगर संख्याए विशम है विशम का मतलव है जैसे 5 है तो 5 में बीच वाल आपका उसत हो गया अब यहाँ क्या है? संख्या है आपकी सम है तो इन दोनों के बीच वाल आपका उसत हो जाएगा अचा इसमें n प्लस 4 है नहीं तो n प्लस 4 आप यहाँ पे लिख लो ठीक है? क्योंकि यह मिस्प्रिंट है n प्लस 4 यहाँ पे आएगा अब देखो कितनी संख्या होगी? 1,2,3,4,5,6 तो 6 का मतलब यह सम यानि कि बीच में 2 पकड़ लो उनका आधा कर दो आप बीच में 2 पकड़ लो बीच की 2 कुन सी है? n प्लस 2 और n प्लस 3 इन दोनों को जोड़ दो और उनका आधा कर दो तो जोड़ के कितना आ रहा है यहाँ पे? n और n 2n और प्लस 5 अपॉन 2 इनका जब आधा करो के तो कितना आ आगे? n प्लस 5 अपॉन 2 पास समझ में आ गई? बात समझ में आ गई ठीक है? यानि कि मैं अगर एक question आप से पूछता हूँ इसी के जैसा यहाँ देखे n, n प्लस 1 n प्लस 2 n प्लस 3 n प्लस 4 कितने संख्या है? 1, 2, 3, 4, 5 अब मैं कह रहा हूँ यह स्क्रमागत है इनका आउसत कितना होगा? आउसर आएगा और अपने friends में share करते रहें देखे, अगले वीडियो देखे अगला question देखेंगे देखे, इस तरह का question एक और आ गया दो संख्याओं का अनुपाद 3 अनुपाद 5 है उनका लगुत्तम समावर तक 300 है तो छोटी संख्या क्या होगी? एक बात आपको समझनी है क्या समझनी है? ध्यान से देखे एक बात आपको समझनी है कि दो संख्याओं का अनुपाद दे रखा है 3 अनुपाद 5 तो यानि कि एक संख्या को मैं 3X और दूसरी संख्याओं का 5X मान सकता हूँ करेंगे बिल्कुल मान सकते है यह तरीका अच्छा है कि भाई जो चीज common है उसको एक बार लिख लो फिर बच्ची हुई चीज को भी लिख लो और HCF कैसे निकलता है मासा HCF निकलता है जो चीज common है बस वो लिख दो वही answer है बात समझ में आ रही है और लासा कैसे निकलता है HCM कि जो चीज common है पहले वो लिख दो और फिर बच्ची वोई चीज भी लिख दो तो यानि कि LCM आ गया 15X और LCM दे कितना रखा है वो दे रखा है 300 तो यहां से कितना है 15230 X की value आ गया आपकी 20 X की value 20 आ गई अब कह रहा है छोटी संख्या क्या होगी छोटी संख्या निकालनी है तो छोटी तो 3 है यानि 3 नहीं है 3X है संख्या तो 20 ती है 60 answer आ गया अगर वो कहें भई या बड़ी संख्या क्या होगी तो बड़ी संख्या होगी 5X यानि कि 5 into 60 300 आपका answer आ जाएगा बात समझ में आ गई है ठीक है चलिए अगले question की तरफ बढ़ते हैं हम दो अगला question क्या है देख अगला question ये वाला लेते पहले है चलिए अगला question को करने के लिए बहुत simple है सरलीकरन करते चले जाओ और आपका answer आथ चले जाएगा इसी question को ऐसे ही solve करता हूँ देखे 225 का under root किसका है यहाँ पर 15 का किसका है यहाँ पर 15 का तो इसकी जगह मैं 15 लिख सकता हूँ कर नहीं question को इधर से solve करने कोशिश करो हमेशा ऐसे question को पर ये 225 की जगह मैंने क्या लिख दिया 15 अब 114 में 15 मैंने add किया तो कितना आ गया 169 यहाँ लिख लू यहाँ लि 612 प्लस यहाँ पर 13 अब इसमें 13 add कर लो बड़ा असान है 156 25 यह 15625 किसका होता है 125 का होता है काम खतम हो गया 15625 किसका होता है 125 का होता है आंसर आगे मतला आपको square square root बहुत अच्छे सियाद करने होगे मैं आपको विश्वास दिला रहा हूँ अगर आप हमारे साथ बने रहे तो सबसे पहले इनी चीज़ों पर टार्गेट करेंगे है square square root multiply है ना किरकि यह चीज़ अगर हमारे समझ में आगी बहुत अच्छे से तो हमारी कहानी बहुत अच्छे से बन जाती है आगे देखते हैं चली फिर एक algebra question कर लेते हैं चली एलजब्रा question उठाते हैं हम लोग यह रहा इस question को देखते हैं मैं इसका formula बताऊंगा फिर basic से भी करेंगे जब भी कभी ऐसे कुछ दिया रहे कि भाईया इतना बराबर 20 या कुछ भी मान ले तो एक formula लिख लिए x square plus 1 बटे x square बराबर अगर k दे रखा है क्या दे रख चार प्लस एक बटे x की पावर 4 होगी वो होगी k square minus 2 क्या होगी k square minus 2 चलो पहले answer निकार लो k की जगर 23 रख दो 23 का square minus 2 23 का square 529 minus 2 यानिकी 577 आपका answer आगया कितना असान है अब इसको concept को समझते हैं चली concept नहीं मैं आपको ये एक trick बता रहा हूँ अगर question ऐसा आजाए आपके सामने कि भी ये x की पावर 8 प्लस एक बटे x की पावर 8 बराबर 10 है ना और पूछने लगे कि भी ये x की पावर 16 एक बटे x की पावर 16 कितनी होगी तो भ ये answer ऐसे ही आएगा बात समझ में आ रही है बतलब किसी चीज का अगर आपको इस तरह से दिख रहा है कि भी ये दो पावर है ये चार पावर है तो k-2 will be your answer बात समझ में आ रही है ठीक है काफी अच्छे से हम लोग समझने कि कोशिस कर रहे है तो अब मैं एक दो question आपको homework के लिए दूँगा मुझे वीडियो के नीचे comment करके आप लोग बताएंगे screenshot ले लेंगे सब लोग देखे सबसे पहले तो ये question कर लो बहुत आसान है तीन संख्या को योगफल दे रखा है ये a और b का ratio है और ये b और c का ratio है तीनों का पहले combine ratio निकाल लो a b c और फिर यहां पर distribute कर दो ठीक है इसका question number 47 का answer मुझे comment section में ऐसे लिखे बताओ कि भईया 47 का ये answer आया उसके बाद question number 50 देखते है सांख्य की कित्ते लोग को आती है दो question मैंने भी करा है इसके question number 50 का answer ये दो question आप मुझे comment section में करें और एक उड़ंचस भी करके दिखाएं और मैं आपको बता रहा हूं कि हम लोग internet पे काम कर रहे हैं या पर broadband अगर जैसी सेवा हमारी शुरू होती है तो हम live classes के माध्यम से आपको अच्छे से पढ़ाने की क काल सकते हैं बस हमें अपना जज़बा कायम रखना है हमें अच्छे से पढ़ते जाना है क्योंकि preparation जो करेगा उसी का selection होगा ठीक है चलिए बने रही है selection mentor के साथ I hope that you like this session please share with your friends and do subscribe our channel have a good day take care bye